तो भैया जैसे कि मैं आपसे प्रॉमिस किया हूं कि मैं आपको सब कुछ पढ़ाऊंगा एक तरफ से। चैप्टर के नाम मैंने आपको गिनाए थे शुरुआत में कि मैं आपको कैसे कैसे पढ़ाऊंगा, एक मिनट याद दिला देता हूं। मैंने आपको कहा था पहले जोड़ घटाना गुणा भाग पढ़ाऊंगा, फिर मैं आपको वर्गमूल घनमूल पढ़ाऊंगा, वर्ग और घन, हाँ वर्ग और घन पढ़ाने के बाद फिर वर्गमूल घनमूल, उसके बाद घातांक करणी, एलसीएम एचसीएफ, फिर सरलीकरण यानी सिंप्लीफिकेशन, सिंपल फ्रैक्शन यानी सरल भिन्न, उसके बाद दशमलव भिन्न, फिर भिन्न की तुलना करना, फिर संख्या पद्धति, प्रतिशत, लाभ हानि, ब्याज और अनुपात समानुपात, मिश्रण, मतलब बहुत कुछ चलेगा भाई साहब, समझ रहे हो ना। सब कुछ पूरा जितना भी कंपटीशन का आपका मैथ होता है सारा चैप्टर इसमें रहेगा, बस आप क्लास को एंड तक देखिएगा। तो मैंने आपको जोड़ घटाना और गुणा पढ़ा दिया था, भाग वाला चल रहा था, भाग में मैं आपको काफी कुछ अलग अलग पढ़ाना चाहता था, ठीक है। सुनिए, क्लास चल रही है, जिनका वीडियो शुरू नहीं हुआ वो एक बार रिफ्रेश कर लें। कुछ बच्चे कमेंट कर रहे हैं टाइम हो गया, टाइम हो गया, उन्हें लग रहा चला नहीं। देखो <clears throat> तो चल क्या रहा था भाई साहब, भाग। मैं आपको एक बार फिर से रिपीट करके दिखा देता हूं टाइप। मैं आपको कम से कम नौ टाइप का भाग पढ़ाऊंगा अभी। पहली टाइप की वो भाग है जिसमें एक पद में भाग जाती है और शेषफल आता है, एक ही बार में भाग जाती है और शेषफल आ जाता है। जैसे देखिए सात से मैंने भाग किया, अगर इसको कहे यार सात के इक्कीस, हाँ शेषफल इसमें नहीं आता, जीरो हो गया। ये आपकी पहली टाइप की भाग हो गई। इसमें आप और कोई भी ले सकते हो। ये देखिए ये फर्स्ट टाइम में ही कट जाता है, मतलब क्या आता है, शेषफल जीरो आ जाता है। ये आपकी एक प्रकार की भाग हो गई। मैं आपको सब कुछ सिखाऊंगा इसमें, बस आप क्लास को छोड़ के नहीं जाना, अगले पंद्रह बीस मिनट हमें देखते रहना। अंजलि राजौर, हाँ सॉरी अंजलि राजभर, आपका कमेंट आ रहा है। श्री दयाल का आ रहा है, कृष्णा कुमार का आ रहा है, कुमार न्यूटन का आ रहा है, निकिता का आ रहा है, आशीष का कमेंट आ रहा है, आलोक का आ रहा है, मनीषा का आ रहा है और के एस मोटिवेशन, अरविंद वर्मा, सबका आ रहा है। मैं सबका नाम बोलूंगा, बस हमारे साथ बने रहिएगा। मैंने बहुत सारे इसमें मटेरियल नोट्स करके लाए हैं, किस किस टाइप का मैं आपको पढ़ाऊंगा। चलिए ये हो गया जिसमें साथी मेरे भाग करने पर शेषफल नहीं आता है। सेकेंड टाइप की वो भाग मैं थोड़ा सा रिपीट जरूर कर रहा हूं, लेकिन देख लेना, जाना नहीं, जिसमें एक ही बार में भाग जाती है लेकिन शेषफल आ जाता है। देखो वो कौन सा है। जैसे देखिए अगर मैं आठ से भाग करूं तिरालीस में, तो आठ पंचे चालीस, घटाने पर तीन आया। ये फोर दोनों तरह का लिखते हैं, लिख सकते हो, कोई बुराई नहीं है। ये वो टाइप की भाग हो गई जिसमें एक ही बार में भाग जा तो रही है लेकिन शेषफल आ रहा है, ठीक है। अभी आगे देखते जाना, बिल्कुल जाना नहीं क्लास छोड़ के। देखो जैसे 111, 18, बोलो कितनी बार जाएगा, ईमानदारी से बताओ। सिक्स बार जाएगा ना, अठारह छक्का एक सौ आठ। इसमें भी एक ही बार भाग गई लेकिन शेषफल आ गया। समझते जाइएगा ईमानदारी से, प्यार से। ये आपका मेरे भाई वो फर्स्ट टाइप का भाग है। क्या है ये? ये आपका वो फर्स्ट टाइप की भाग है, सेकंड टाइप की, जो आपने देख लिया। आगे मैं आपको दिखाऊंगा, बस हमारे साथ बने रहिएगा। इसको मिटाता हूं थोड़ा, रुकना, जाना नहीं कोई छोड़ के। दिख रहा है? चलो तीसरा टाइप देखो, टाइप नंबर थर्ड देखो, टाइप नंबर थर्ड देखो। ये दो टाइप हो गया। अब आप लोग कुछ भाग खुद से करोगे। पहले मैं टाइप थर्ड दूंगा, टाइप थर्ड के पहले ये होमवर्क है, अभी ये टाइप थर्ड नहीं है। होमवर्क लिखो फट से, इसको कॉपी में बाद में करना इसको। 19 से भाग करो 145 को। इसको आप लोग करेंगे क्योंकि मैंने मैथ सिखाने का प्रण किया आप लोगों को। चलो भाई इसको आप करना, लिखिए, जल्दी करिए, इसको आप सभी करेंगे। अभी और पढ़ाऊंगा लेकिन होमवर्क लिख लो पहले तब। अभी इसमें तो बहुत टाइप की भाग कराना है, नौ टाइप के भाग होंगे, नौ टाइप के, जिसमें आप शांत अशांत दशमलव भी पढ़ेंगे। ये कर लेना जल्दी से, स्क्रीनशॉट लीजिए। अंकेश त्यागी, ठीक है, Ashish very good, Chanchal Prajapati ji good evening. चलो भाई आगे बढ़े फट से। अब टाइप थर्ड देख लीजिए। उम्मीद है कि आप लोगों ने यहां तक समझा होगा। अगर सभी को समझ में आ गया तो एक बार यस बोल दीजिए, यस। अब वो टाइप की भाग होगी जिसमें आप देखोगे अभी फटाफट कि वो दो तीन स्टेप में जाएगी लेकिन शेषफल जीरो आ जाएगा। कल वैसे मैं शायद ये पढ़ाया था तो इसमें एक ही कराऊंगा। जैसे नाइन से भाग करें वन नाइन एट में, आप इसमें एक चीज समझना कि इसमें एक से अधिक बार जाएगा, जैसे नौ दूना अट्ठारह, लेकिन इसमें फिर भी शेषफल नहीं आएगा। घटाने पे वन आएगा, ऊपर से आठ उतारोगे, नौ दूना अट्ठारह। देखो दो बार में गया लेकिन शेषफल जीरो आ गया। बात समझ में आ रही कि नहीं? ठीक है, इस तरह से आप देख लो, बारह से आठ सौ चौसठ को करके देख लो, ये कल मैं बताया था इस टाइप का, कर लीजिए। ये दो बार में जाती है लेकिन शेषफल जीरो आ जाता है। ये आपकी तीसरी टाइप की भाग हो गई। जो भी छात्र डेली और कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं, ऊपर दिए गए नंबर पर, इस नंबर पर ज्वाइन जेड एल एम लिख कर भेजें और मात्र 299 में पूरा फुल कोर्स वो देख सकते हैं तीन महीने। ठीक है, ये ऑफर आपके लिए अभी इसी महीने 25 अगस्त तक है। अगर चाहते हैं तो आप इसे बहुत जल्दी ज्वाइन करें, ये लास्ट मौका है। इसके बाद थ्री मंथ का सिक्स नाइन नाइन पे होता है, सिक्स नाइन नाइन याद रखना, ठीक है। बाकी यूट्यूब पर मैं तो फ्री पढ़ाता रहूंगा, कुछ नहीं लगना है। यूट्यूब पे पढ़ते रहो हमारे साथ बिंदास। हाँ, चौथा टाइप देखो, अब वो टाइप की भाग जिसमें आप आ, ले जाओगे दो बार तीन बार, लेकिन फिर भी शेषफल बच ही जाएगा, समझना। जिनको मैथ ना आती उनके लिए संजीवनी है ये, विश्वास करिए आप। जैसे आप तेरह से भाग करिए पाँच सौ सैंतीस में, चलिए कितनी बार जाएगा? हम्म बोलो कितनी बार जाएगा? यूट्यूब पे कोई पैसा नहीं लगेगा, यूट्यूब पे एकदम फ्री होता चाचा, कुछ नहीं लगता है, डोंट वरी। ठीक है, कितनी बार जाएगा? तेरह चौका बावन। अगर डेली आप इस क्लास में सौ और डेढ़ सौ बच्चे लाइव ले आओ तो मैं एक भी रुपए नहीं लगेगा, ये भी फ्री कर दूंगा। यूट्यूब पे सब पढ़ाऊंगा, लेकिन हर दिन हंड्रेड प्लस लाइव होना चाहिए, आपकी जिम्मेदारी है, इससे कम नहीं। बोलो हो जाएगा? सभी बताओ यस। क्या आप दो या तीन बंदे बंदियों को ला सकते हो क्लास में? आराम से ला सकते हो अगर सभी लाओ तो। फोर बार जाएगा, कितना आएगा घटाने पर? वन आएगा। ऊपर से सेवन उतार लो, फिर वन जाएगा। देखो भाई साहब ये दो बार गया लेकिन फिर भी शेषफल आ गया। इस तरह की ये भाग होती है जिसमें दो से अधिक बार ले जाने पर भी शेषफल आता है। इनको भी करके देखो कितना जाएगा, बोलो। सिंपल है, तीन बार जाएगा, ऊपर से पांच उतार लीजिए। अब देखिए इसमें थोड़ा मामला फंस रहा है ना, आप देखोगे इसमें भाग नहीं जाएगा, फिर क्या करोगे?
क्या करोगे? लास्ट में एक पांच बच रहा था, ये भी एक विशेष भाग है, ध्यान से समझना, समझना। अगर इस तरह का कंडीशन बन रही है, हमने भाग किया पहले तीन बार, ठीक है, वन शेषफल आ गया, अभी ऊपर एक पांच बच रहा है, लेकिन उसको उतारने के बाद भी यहां कुछ नहीं हिलने वाला है, क्योंकि पंद्रह हो रहा है, पंद्रह ऑलरेडी सत्रह छोटा है, तो इसको ऐसे नहीं छोड़ते हैं, ऊपर हम जीरो जरूर बढ़ा देते हैं जब ऐसी स्थिति आती है। अगर इसी पे छोड़ दें आंसर तब, समझ रहे हो ना, इसको दशमलव में नहीं ले जाना। देखो एक्चुअली ऐसा क्यों करते हैं, आपको पता है कि ये इसका कंसेप्ट होता है, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल। अगर ये कंडीशन फॉलो होती है तो भाग सही है, अन्यथा गलत है। तो पहले पे अप्लाई करिए। भाज्य वो होती है जिसमें भाग करते हैं, भाजक वो होता है जिससे भाग करते हैं, भागफल वो होता है जो ऊपर प्राप्त होता है, शेषफल वो होता है जो नीचे वाला। तो ये देखो तेरह एक कम तेरह हासिल एक, तेरह चौका बावन एक तिरपन धन चार। बताओ सभी आ गया ना भाई, इसको जोड़ोगे पांच सौ सैंतीस आ गया, बराबर हो गया। लेकिन अगर मैं जीरो ना बढ़ाऊं, यहां पर सिर्फ इतना रहने दूं, तो ये बताओ क्या ये सही है? एक बार सभी बोलो यस, सही है ये। देखो बताता हूं, समझो इधर, समझो मेरे भाई समझो। अगर हम भाज्य की बात करें तो यहां पर सॉरी हाँ भाज्य है 525, भाजक 17, भागफल मान लो ऊपर तीन ही गया है, धन शेषफल 15। देखो सत्रह तिया इक्यावन धन पंद्रह, आप इनको जोड़ लो मेरे भाई, ये 525 कभी नहीं आएगा, पांच एक छह और पांच एक छह, छह छठ आएगा। बोलो बराबर है ये क्या है? हम्म, ये इक्वल है क्या? शिव पूजन, मिस्टर सोनू, पढ़ाई कर लो बाबू, पढ़ाई कर लो, नहीं जिंदगी मजाक बन जाएगी मजाक के चक्कर में। मीरा देवी, अर्पित कुमार, बेटा मैं तुम्हारे सवाल का जवाब नहीं दे सकता हूं, असमर्थ हूं। चलो इसको लिख लो, अब मैं बताता हूं इसका कंसेप्ट क्या है। देखो भाई इसमें कुछ गलत नहीं है, ये सब सही है मेरे बाबू। इसमें थोड़ा सा मिस्टेक ये था जो मैं आपको स्टार्टिंग में बताया था कि यहां पर आप जीरो बढ़ाओगे जब छोड़ोगे उसको, ठीक है। तो भाजक आपका जिससे काट रहे हो सत्रह है, अब भागफल आपका तीस हो जाएगा और धन शेषफल पंद्रह हो जाएगा। अब सत्रह तीन इक्यावन, ये पाँच सौ दस, ये पंद्रह होगा। जोड़ के देखो, पाँच सौ पच्चीस आएगा ना? क्यों भाई? आ रहा है ना? हम्म आ रहा है ना? तो ये अब सही है, ये भी एक प्रकार की भाग हो गई आपकी टाइप नंबर पांच। अभी देखते जाओ क्या क्या मिलता है, क्लास को छोड़ के नहीं जाओगे तो बहुत कुछ मिलेगा। एक बार सभी साथी यस बोल दीजिए अगर आपको समझ में आ रहा, बहुत ईमानदारी से बोलना, दिल से बोलना एकदम, और सेशन को लाइक कर देना उसी जोश में एक बार फट से। अब आगे बढ़ते हैं। चल भैया, ये हो गया आपका पांच टाइप का भाग। छठा टाइप के भाग में आ जाओ। नौ दस टाइप का मैं आपको भाग बताऊंगा, जिनको मैथ ना आता है उनके लिए एकदम रामबाण है ये। हम्म तो चल भाई कितना हो गया ये, एक दो तीन चार पांच, ठीक है। अब देखो ना कटने वाली भाग, हम्म एक ऐसी भाग जिसमें आप देखो तो दो बार में भाग ले जाने के बाद भी नहीं कट रहा था, अभी आपने देखा था, ये तो हो गया था लेकिन हाँ विभाजित होने वाली भाग। अब कुछ नया कंडीशन बन रही, जैसे मान लीजिए कि एक मेन पॉइंट पहले सुन लो तब, अगर किसी संख्या में जीरो से भाग करें तो क्या होता है वो बताओ, छठवीं टाइप की भाग हो जाएगी ये। ईमानदारी से बताना कि किसी भी संख्या में जीरो से भाग करने पर क्या आता है, चलो बताओ। देखो समझो यहाँ पे, जैसे मान लो मेरे भाई, अगर ये छठवीं टाइप का मैं मान लिया, मैं कहूं कि चच्चा पांच में तुम जीरो से भाग करो तो क्या आएगा, कोई बताया नहीं मन। मान लो इसके मैं दो ऑप्शन दे दिया, पहला ऑप्शन है कि जीरो आएगा, दूसरा ऑप्शन है अनंत आएगा। ये बताओ ए या बी क्या सही होगा, बताना मगर दिल से। रवि पांडे ठीक है, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। विनीता वाल्मीकि बिल्कुल बहुत अच्छे, संजीव कुमार वेरी गुड, बहुत अच्छे सर, आप लोग बहुत बेहतरीन जा रहे हैं, ठीक है। आइए आइए, आपका इंतजार था। देखो भैया समझो, एक्चुअली में क्या होता है कि जीरो का भाग आप इसमें कितनी भी बार करने को स्वतंत्र हो। जैसे अगर किसी का दिल नहीं मान रहा है, मेरा भी नहीं मान रहा क्योंकि आप लोगों ने सेंचुरी पूरी कर दी, आप सभी को ढेर सारा thank you, hundred plus live हो गए। चलो तो ये मान लो कि मैं पहले पांच बार ले जाता हूं, कोई फर्क नहीं पड़ता है, यहां तब भी जीरो आएगा।
जैसे एक मुर्दा हो ना, लाश जिसे बोलते हैं, उसको कितना भी घी मेवा खिला दो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, उसके हजम नहीं होगा। समझ रहे हो ना? तो वैसे ये है, जीरो में आप किसी से भी गुणा कर दो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। फिर पांच आ गया, आपकी बार मान लो मैंने और थोड़ा जोश में नौ बार ले गए, फिर जीरो आ गया। काहे को आएगा जीरो बार बार? बताता हूं, रुके रहो। अब मान लो कह रहे हैं चलो हार गए दो बार ले जाते हैं, फिर भी जीरो ही आएगा। मतलब कितना बार भी ले जाओ, लड़के बच्चे आ जाएंगे, बच्चे के बच्चे आ जाएंगे, नाती का पोता, पोता पनाती छनाती हो जाएंगे, लेकिन ये भाग नहीं कटने वाली। पनाती छनाती जानते हो? नतुहा जानते हो किसे बोलते हैं? आपकी नानी की जो आपकी मतलब आपकी जो वाइफ होगी वो आपकी नानी की नतुआ लगेगी। समझ रहे हो कि नहीं? आपकी बार नानी के पास मैं गया था तो उन्होंने मुझे एक ये जानकारी दिया था, मैं आपको बता दिया, बताना नहीं किसी से। देखो सुनो, एक्चुअली में क्या होता है, मैंने अभी बताया था कि जो भी यहाँ पे एक चीज दूसरा समझो पहले, साइड में, साइड में आओ, साइड में। जैसे मान लो मैंने तेरह लिखा ना, यहाँ पर दो लिखा, तो दो का भाग जब छह बार ले जाते हैं तो यहाँ बारह आता है। ये सबको पता है? हम्म, पता है ना? समझो तो ये क्या है मेरे भाई, हम क्या करते हैं, जो भाजक होता है उससे इस भागफल में गुणा करते हैं, ठीक है। फिर जो आता है, जैसे ये बारह आया, इसको पकड़ के लाके यहां लिखते हैं, यही क्रिया होती है। तो इसमें भी ऐसे हुआ है, इसमें भी ऐसे हुआ है। जीरो को गुणा किया पांच में, तो बताओ कितना आएगा? गुणा वाले में बताया था किसी भी संख्या में जीरो का गुणा करने पर जीरो होता है। हम्म, होता है ना, तो जीरो होगा। अगर पांच में जीरो का तब भी जीरो होगा, है ना, करेक्ट, ओके। तो अब क्या करोगे, समझो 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 समझो, ये समझ गए। इसलिए हाँ एक चीज और, चाहे अगर जीरो का गुणा हम कहो कि नौ बार ले गए रहा हो गुरुजी, तो नौ बार ले गए तब भी तो जीरो आएगा। तो कितनी बार भी ले जाओ ये कटेगा नहीं। कुछ लोग कह रहे होंगे फिर का होगा इसका आंसर, ये बाबा का होगा, ये अभी का होगा, फिर इतनी बड़ी आफत अब का होगा। बताऊंगा, देखो बताऊंगा, बिल्कुल देखते रहना, जाना नहीं, बिल्कुल नजर नहीं हटे, नहीं तो नजर घटी दुर्घटना घटी। देखो अब ये कितने बार भी ले जाओ जाता रहेगा, तो फाइनल में जो हमारा आंसर होगा वो क्या होगा, अनंत होगा, अनंत होगा, इनफाइनाइट। समझ में आया? देखो कोई कह रहा है कि आपने कहा था हंड्रेड प्लस हो जाएंगे तो मैं आ, क्लास फ्री कर दूंगा टू नाइनटी नाइन वाली, बिल्कुल फ्री कर दिया हूं। आप टू हंड्रेड प्लस आओगे मैं रोज फ्री पढ़ाऊंगा, समझ रहे हो ना? वही टू नाइनटी नाइन नहीं जो आप लोग सिक्स नाइनटी नाइन पे करके करते हो ना, वो क्लास मैं बिल्कुल फ्री पढ़ाऊंगा, ये समझ लीजिए पूरे छह महीने में हजार रुपए का क्लास बिल्कुल फ्री दूंगा यहाँ पे, वन थाउजेंड फ्री एकदम। लेकिन रोज आप हंड्रेड प्लस आओ, हर दिन हंड्रेड प्लस आओ, रोज चलते रहेगा। चलो हो गया। तो अच्छा ठीक है, इसका थोड़ा उल्टा कर दें, ये आपका टाइप नंबर हो जाएगी सेवन, टाइप नंबर सेवन। अगर पांच से हमें जीरो में भाग करना हो अब क्या होगा? रे दैया रे दैया क्या होगा में, अब क्या होगा? हम्म देखो भैया समझो समझो इसमें क्या है, इसमें लोचा थोड़ा सा ही है कि ये थोड़ा उसका उल्टा है बस। पांच का भाग हमें जीरो में ले जाना है, यानी कुल मिला के ऐसे समझो इसकी कहानी ये है कि जैसे अगर मैं यहाँ कहूँ कि भैया हो चाचा हो, यहाँ पर लिखा है सोलह और हमें तीन का भाग करना है, मान नहीं कर लो दो का भाग करना है, नहीं तीन मान लो, तो तीन का भाग कितनी बार पढ़ें कि सोलह आ जाए? बताओ, सोलह आ जाए या उसके समकक्ष आ जाए? तो आपको पता है तीन का भाग पांच बार जाए, तीन पचे पंद्रह है ना, तो कितना है घटाने पर एक आएगा। वैसे अगर मैं कहूं कि इसमें पांच का भाग कितनी बार पढ़ूं कि जीरो आ जाए, बताओ कितनी बार पढ़ूं कि जीरो आ जाए? तो भैया हो कितनी बार ले जाओगे, कितनी बार हो, यानी पांच में हम किससे गुणा कर दें कि ए रुक जा भाई, जाए को पहले लिख देता है। बताओ पांच में किससे गुणा कर दें कि जीरो आ जाए? भाई साहब जीरो ही एक ऐसा प्राणी है जिसका गुणा करोगे तो जीरो आएगा, बाकी पांच कभी भी जीरो नहीं हो सकता, ये कभी नहीं हो सकता है। तो ऊपर शून्य बार जाएगा, यहां पर शून्य आएगा, घटाने पर क्या आएगा? जीरो। बस हो गया। यानी भागफल कितना आया? जीरो आया। हम कह सकते हैं कि ये क्या है? जीरो। यानी इस तरह का आपका भाग को आप टाइप नंबर सेवन बना लेंगे। ये टाइप नंबर छह थी, ये टाइप नंबर सात थी। समझ में आ रहा है ना? हम्म कुछ बच्चे कह रहे हैं कि कितने दिन के बाद फ्री कर देंगे। देखो भैया फ्री का मतलब ये है बाबू कि अगर आप लोग रोज हंड्रेड प्लस आएंगे तो मैं रोज यूट्यूब पे फ्री एक एक घंटे पढ़ाऊंगा, तो आपका क्लास फ्री में यूट्यूब पे खत्म हो जाएगा। यही मतलब है फ्री का। इसका मतलब ये नहीं कि आप चार दिन फ्री आओगे तो मैं आपको कोई पैकेज पार्सल करके भेज दूंगा आपके घर, लो खाए लो हजम करके सो जाओ। पढ़ना पड़ेगा ना, आना पड़ेगा ना रोज। तो ये आपका हो गया सेवन टाइप के भाग। आठवां टाइप का भाग देखना क्या खतरनाक है इसमें। क्या आप लोग terminating and non terminating decimal expansion सुने हैं? शांत और अशांत दशमलव प्रसार आप सुने हैं कि नहीं? एक यहाँ आठवां अजूबा मेरे पास एक रुमाल है, काहे को हंस रहे ये लोग भाई, मैं क्या ऐसा बोल दिया? हाँ देखिए ये रुमाल की बड़ी कहानी लंबी है, ये कहीं मिली थी मुझे, आप लोग गेस करो कहाँ मिली रही होगी। देखो कुछ समझ में आ रहा है? गेस करना, बाकी बोलना मत। चलो तो आठवां टाइम में देखो, जिसे बोलते हैं आ, हिंदी में अनावसानी आवर्ती, बड़ा अजीब टाइप का होता है यार, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, फिर भी मैं मतलब समझा दूंगा, समझ लीजिए। जैसे बोलता है ना वाटर पियेंगे, वाटर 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 मतलब जानते पानी, तो वैसे समझ लीजिए बस। जिसे देसी भाषा में समझ लो कि आ, बड़ी मशक्कत करने के बाद कटने वाली भाग, या ऐसे समझ लो कि किसी ऊंट के ऊपर कोई बिल्ली चढ़ जाए, ऐसे भाग है। बताओ ऊंट के ऊपर बिल्ली चढ़ना आसान है? हाँ आसान नहीं, लेकिन बिल्ली चढ़ सकती है, बिल्ली बड़ी खतरनाक चीज होती है। तो समझ लो इधर से कैसे, यहां पे समझो। आ, टाइप नंबर कितना हो रहा हो, शायद सात हो गया था, आठ लिख लीजिए। यहां पर समझना, जैसे मैं लिखा तो था यार लेकिन सब गड़बड़ाया जा रहा है। हाँ ये आठ में भाग करना है, आठ से भाग करना है सात में, यानी गिनती छोटी है और भाग जिससे देना है वो क्या है, वो बड़ी है। अब बताओ ये कैसे होगा, कैसे होगा? होता नहीं, आपको पता है इंडिया में सब कुछ जुगाड़ से चलता है, जुगाड़ से चलता है। आप किसी सरकारी कार्यालय में चले जाओ, सरकारी ऑफिस में चले जाओ, बाबू की कुर्सी भी जुगाड़ से चलती होती। तो जुगाड़ से हम लोग इसमें कर ले जाएंगे। पता है क्या करेंगे? देखो समझो, इसमें हम भाग ले जा सकते हैं वन बार। अगर मैंने अगर ऐसी आ, आ, क्या बोलते हैं हिम्मत किया, अगर जुर्रत किया, तो ये घटेगा ही नहीं, यही काम गड़बड़ जाएगा। फिर क्या होगा? कुछ लोग कहते हैं कि गुरुजी ऐसे ना ही करते हैं, ऊपर पहले जीरो बढ़ा लेते हैं, नहीं कि मुफ्त में काहे को बढ़ा लोगे जीरो। कुछ लोग ऐसा करते हैं, आपको पता है कैसा, ऊपर जीरो बढ़ा लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ऊपर ये पहले जीरो बार जाएगा, तो जीरो बार जाएगा तो जीरो एट जा जीरो, घटा लो सेवन आएगा। अब यहां पे समझो, देखो मेरे भाई, यहां पर अब सेवन आ गया ना, अब क्या जीरो बार ले जा सकता हूं? एक बार सभी साथी बताओ यस, क्या मैं फिर से जीरो बार ले जा सकता हूं? बोलो। हाँ ले जा सकता हूं, लेकिन बेशर्मी की हद हो जाएगी, समझ रहे हो ना। अगर लाइफ में आप किसी से एक बार धोखा खाते हो तो आप अनजान थे, वो चालाक था। लेकिन अगर आप दूसरी बार खाते हो तो आप महामूर्ख हो। क्यों? क्योंकि वो समझेगा ये टोपा है एकदम, तभी दोबारा चलाया मेरे पीछे। तो वैसे क्या है, एक बार तो मैंने खाया, इसमें जीरो बार भाग ले गया, कोई फर्क नहीं पड़ा, फिर से वही आ गया। यानी आसमान से गिरे खजूर पे अटके, दोबारा काहे को ले जाए हम? नहीं ले जाएंगे। देखो काहे को, अब जीरो बार ले जाने से कोई फायदा नहीं है, तो हम वन बार भी तो नहीं ले जा सकते, फिर क्या करेंगे?
फिर हम दशमलव यहाँ बढ़ाएंगे, जुगाड़ लगाएंगे जिसे बोलते हैं, यहाँ पे जीरो उतारेंगे। अब आठ का भाग सत्तर में कितनी बार जाएगा भाई साहब? एट बार जाएगा। एट एट जा सिक्सटी फोर। सब्ट्रैक्ट करिए इनको, कितना आएगा? अब मैं थोड़ा रुक रुक के बोलूंगा, कुछ बच्चे कहते हैं आप बक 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 बोलते रहते हो, मेरे कुछ घुसता नहीं दिमाग में। हाँ मैं देखता हूँ, हमें दिखाते हैं सर लोग व्हाट्सएप पे भेजते हैं, और कभी कभी तो आप इतना तेज बोलते हो ना कि इधर से कान में घुसता उधर निकल जाता है, मैं थाम ही नहीं पाता हूँ। कितना आया? छः ना। अब देखो एक बार दशमलव बढ़ा देते हैं ना तो हम बार बार जीरो उतार सकते हैं। एक बार दशमलव बढ़ा दिए तो बार बार जीरो उतार सकते हैं। जैसे क्या आजकल, जैसे आजकल लोगों का शादी विवाह हो जाता है, अगर किसी सरकारी नौकरी वाले के पास, तो समझ लो उसका हाई कोर्ट का आदेश हो गया तो इनका सब कुछ तुम्हारा है। समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूँ? तो वैसे क्या है, यहाँ भी कुछ ऐसा ही हुआ है। अब इनका अधिकार हो गया, बार बार ये कितना बार भी जीरो उतार सकते हैं यहाँ पे, चाहे जितना बार। अब यहाँ जीरो उतार लेंगे। एक चीज और समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी भी एक ही भिन्न ओ भाग में एक से अधिक बार दशमलव नहीं बढ़ाते हैं, एक ही बार दशमलव बढ़ाते हैं। जैसे अगर यहाँ फिर जीरो उतारा तो यहाँ फिर दशमलव नहीं बढ़ाएंगे, नहीं तो छेदा छेदा हो जाएगा हमें। ऐसे मान लो गया, फिर एक ठीक दशमलव, फिर जीरो, फिर आठ, फिर दशमलव, ऐसे तो क्या हो जाएगा, ये इंडियन ganit नहीं रह जाएगी, फिर ये ये चाइनीज बन जाएगी। तो एक बार दशमलव बढ़ाते हैं तो अनंत बार हम जीरो उतार सकते हैं, दोबारा दशमलव की जरूरत नहीं पड़ती। आइए देखिए, अब सेवन बार जाएगा, घटाओगे चार आएगा, फिर जीरो उतार लीजिए, जीरो अब बार मैंने खुद से उतार लिया, फिर पांच बार जाएगा। ये मैंने आपको देखिए इतनी गतिविधि करने के बाद फिर जीरो शेषफल आ गया, बता दिया। परवीन परवीन जी भाई मुझे तो नहीं पता था ये, ठीक है देखेंगे। अभी वहां तक तो मैंने अभी पढ़ाया नहीं इन लोगों को, एक दशमलव पे तीन या पांच कितना उतरता है, ये तो मैं पहली बार सुन रहा हूँ। चलिए फिलहाल इसको एंड करिए।
यानी इनका कहने का मतलब फिर तीन बार उड़ हो सकता है, बाद में फिर एक दशमलव लगाएंगे ना, यही मतलब ना आपका। शायद मैंने नहीं पढ़ा, देखेंगे इसके बारे में हम कुछ नहीं कहेंगे। आगे बढ़े तो ये आपका हो गया जिसे बोलते हैं टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन। क्या होता है ये? शांत दशमलव प्रसार। इसके बारे में फिलहाल अभी चर्चा नहीं कर रहा हूं, लेकिन आपको थोड़ा बता दे रहा हूं, उधर आया हूं तो। शांत दशमलव प्रसार, इस तरह की प्रक्रिया को शांत दशमलव प्रसार बोलते हैं। ठीक है, देखो math से मैं बड़ी मोहब्बत करवाता हूं। जैसे होता नहीं दो लोगों में आपस में प्यार हो जाता है रात में, मम्मी बगल में सोती रहती है फिर भी फुसुर फुसुर बात हो जाती है, जान नहीं पाती। बीच में अगर जग गई इधर से उधर पलटी है, बाबू रुक जा, मम्मी जाग रही लग रहा है, समझ रहे हो? ये मैं सुना हूँ, काफी अनुभव के साथ बोल रहा हूँ, ऐसी बात नहीं है। देखो पहले आगे बढ़ते हैं, अभी इसको छोड़ो साइड में। आप लोग जागते रहो, हमारी ये भी कोशिश है ना, बीच बीच में कुछ लोग आने लगते हैं जब मैं थोड़ा इधर उधर की बात बोलता हूँ, फिर अरे पढ़ा रहे हैं का ये। अब देखिए एक तरह का nine number non terminating decimal expansion, non terminating decimal expansion, ये क्या होता भैया? ये और खतरनाक है, ये कटता ही नहीं है। रोहित जी आप किसी को अनहाइड या हाइड मत करिए, ठीक है। देखिए जब ऐसा कोई पॉइंट रहे लोगों को हंस लेने दिया करिए, तो खड़े रहते मुंह में तोप डालने के लिए, लो कहे यहाँ से, समझ रहे हो ना। जब कोई बार बार कॉपी पेस्ट कर रहा है तभी करिए आप, नहीं तो आपको इसीलिए हटाया जाता है यहाँ से कि लोगों को थोड़ी आज़ादी दीजिए जीने की।
अब मेरी आवाज आई? आ गई ना? आ गई ना एकदम? चेंज करना पड़ता है यार, थोड़ा सा सिस्टम गड़बड़ हो गया। देखिए आप लोगों को ईमानदारी से, वफादारी से, बिल्कुल कुत्ते जितनी वफादारी करनी है यहाँ पे, समझ रहे हो? बुरा नहीं मानना, कुत्ता बहुत वफादार जानवर होता है। तो अगर आवाज नहीं आ रही है तो आपको भाग के नहीं जानना है। मैं भी तो कुछ ना कुछ कर रहा हूं ना, थोड़ी गरज होनी चाहिए आपको भी, थोड़ी गरज होनी चाहिए कि हाँ मतलब लगा है अगर कोई बंदा सामने मेरे कुछ कर रहा है तो भागू ना। कुछ लोग तो भाग जाते हैं। आवाज आ गई तो फटाफट यस बोलें। आ, कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि ये चैनल मेरी मम्मी ने मुझे रिकमेंड किया था, तो मेरे बाबू भैया मैं अधिकतर माताओं और पिताओं को ही पढ़ाता हूँ। हमारी क्लास जो लोग पढ़ते हैं ना वो अधिकतर माँ बाप ही होते हैं।
क्योंकि हम पढ़ाते हैं ctet, super tet, रीट और आपका जो एमपी टेट, बिहार टेट का एग्जाम होता है स्पेशली, या DELED वाले, उन्हीं कैंडिडेट को पढ़ाते हैं। तो ये सब सारी प्रक्रिया से गुजर चुके होते हैं और कुछ एक दो प्रोडक्ट इनके मतलब आ चुके होते हैं, समझ लो। बस इतना आगे नहीं बोलूंगा, चलिए ज्यादा नहीं बोलने, हम आप ही के लिए तो बने हैं, है ना। बहुत अच्छा, सही बोल रहे हो आप, लेकिन कहीं वो ना देख ले, नहीं तो कहेगी क्या बोले थे क्लास में, किसके लिए बने हो। आ, समझिएगा इधर, आ, शुभम मिश्रा, ठीक है, ओके। अब कितनी बार जाएगा भाई साहब, यहाँ पे दशमलव बढ़ाओगे बाबू, जीरो आएगा, फिर से छह बार जाएगा। देखो अब फिर जी दो आ गया, अब क्या करोगे आप, हम्म, अब फिर दशमलव नहीं बढ़ाओगे बार बार, फिर जीरो उतार लोगे, फिर तीन छंग अठारह, फिर घटाओ कितना आएगा दो, फिर जीरो, फिर तीन छंग अठारह। देखिए अभी बार बार आप ऐसे करते जाओगे, इस पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है, कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, ऐसे का ऐसे ही रहेगा चाहे जितनी बार करो। तो फिर क्या करेंगे हम लोग, क्या करेंगे फिर हम इसको ऐसे मान लेते हैं कि तीन बटा बीस बराबर जो है वो six point six six dot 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 ये अनंत तक है, या इसे शॉर्टकट में सिक्स पॉइंट सिक्स पे बार भी लगा दिया जाता है, जो गिनती बार बार रिपीट होती है उस पे बार लगा देते हैं, ठीक है। वर्मा जी यूट्यूब से वीडियो बिल्कुल हट जाएगा ये, अगर आप लोग रेगुलर नहीं देखेंगे तो ये वीडियो बिल्कुल हट जाएगा यूट्यूब से। क्लास का टाइम रात नौ बजे से लाइव है, डेली लाइव आइए नौ बजे से नौ बजकर चालीस मिनट तक, ईमानदारी से, क्योंकि ये वीडियो यूट्यूब पर बाद में मिलेगा, इसका सीरीज कोई गारंटी नहीं है। फिर आपको सात सौ रुपए जमा करके ज्वाइन करना पड़ेगा अगर आप लाइव नहीं आ सकते तो। ये बात आप अपने पास में रख लीजिएगा, क्योंकि मैं अकेले पढ़ा नहीं सकता हूं बिना आप लोगों के आए। तो ये हो गया, इसको एक और भी तरीके से लिख सकते हैं, सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन भी लगभग में अबाउट इतना लिखा जा सकता है, ठीक है, बात पक्की ना, कोई डाउट किसी को इसमें नहीं? ठीक है, तो अब टाइम हो चुका है, अभी दस बजे से आपका DELED फर्स्ट सेमेस्टर का आज क्लास चलेगा, उसमें भी बिल्कुल बेसिक से ही पढ़ाया जाएगा, तो आप लोग आइएगा जरूर और इस क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। अगर आप इस क्लास में हंड्रेड प्लस लाइव डेली लेके आएंगे, आपकी जिम्मेदारी है सबकी, हंड्रेड प्लस लाइव रहने चाहिए। मैं रोज फ्री यूट्यूब पे पढ़ाऊंगा पूरे एक एक घंटे, लेकिन अगर ये संख्या आपकी घटती घटती चली गई कि भैया 60 आ रही है, 40 आ रही है, 50 आ रही है, तो फिर आप एक काम करना, ऊपर दिए गए नंबर पर ज्वाइन जेडएलएम लिख करके मैसेज भेजना और आप 699 पे करके ये क्लास पूरा फुल ज्वाइन कर सकते हैं। फिर आपको किसी को नहीं शेयर करना, कुछ नहीं करना, एकदम फ्री पढ़ सकते हैं। फिर फ्री का मतलब काम नहीं करना पड़ेगा। तो या तो आप मेहनत कर लीजिए, बच्चों को लेके आइए शेयर करके, और या तो आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। बाकी कुछ नहीं करना यार, सबका फायदा है इसमें। कुछ भी करते हो, अभी मैं आपको मैसेज दिखा दूं तो आपके आंसू गिर जाएंगे, पता नहीं क्या क्या गिर जाएंगे। लोग इतना परेशान है मैथ को लेकर के, इतना टेंशन में है। और हाँ, अगर आपने मैथ सीखा, हमसे आपको इस क्लास में कोई फीडबैक मिला, जितने बच्चे जुड़े हैं, तो आप एक वीडियो बनाना, ऐसे ऐसे मोबाइल लेना, ऐसे चालू करना कैमरा, बोलना हाँ मैंने PVR Study से मैथ की क्लास ज्वाइन किया था, मुझे बहुत अच्छे से समझ में आया, rajkumar सर बहुत बढ़िया पढ़ाते हैं, मेरी उम्मीद नहीं थी पहले कि मैं मैथ सीख पाऊंगा या पाऊंगी, लेकिन आज इस क्लास को देखने के बाद मैं उम्मीद कर रहा हूं कि अब मुझे मैथ आने लगेगी। ये तो पॉजिटिव कमेंट हो गया। दूसरी बात, घटिया इस तरह का बना सकते हो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा, बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। आज मैं दुर्भाग्य से इस चैनल पे जुड़ गया और इस बंदे की शक्ल देखकर मुझे लगा कि अब मुझे जो कुछ आता है वो भी भूल जाएगा, अब मुझे कुछ भी नहीं समझ में आ रहा था, बहुत गंदा पढ़ाता है ये बंदा, समझ रहे हो ना। तो इसमें से जो भी आपको लगे आप वीडियो बना करके 30 सेकंड का इस नंबर पे जरूर भेजिएगा, हम उसे सबको दिखाएंगे और इस तरह से और बच्चों का फायदा होगा। तो बहुत बहुत थैंक यू। हाँ, एक चीज और, जो बच्चे ये फीडबैक देंगे उन्हें स्पेशली मैं एक गिफ्ट दूंगा। ये फीडबैक जो बच्चे देंगे उनको स्पेशली एक गिफ्ट मिलेगा, याद रखना ईमानदारी से, एक गिफ्ट मिलेगा पक्का। वो क्या मिलेगा मैं बताऊंगा, लेकिन बहुत बेहतरीन सरप्राइज होगा, समझ रहे हैं ना, बहुत बेहतरीन सरप्राइज होगा, तो बाद में पछताना ना पड़े आपको। वो गिफ्ट आप भी ले सकते हैं, बस 30 सेकंड का एक वीडियो दे करके, ऐसे अपना दिल से जो निकलेगा वही बोलना। मैं बोल रहा हूं यहाँ सबके सामने, बना के मत बोलना जो मैं बोला हूं, जो आपको लगेगा वही बोलना, लेकिन बोलना जरूर। और ये जरूर बोलना है कि मैंने क्लास ज्वाइन किया था, ठीक है, मैंने PVR Study की क्लास को ज्वाइन किया था, मुझे ऐसा एहसास हुआ, ऐसा लगा। मिलते हैं फिर अभी 10 बजे से DELED की मैथ के साथ। DELED का फर्स्ट सेमेस्टर आज मैं पढ़ाऊंगा और उसके बाद सेकंड थर्ड फोर्थ सबका मैं टाइम बता दूंगा, सब बच्चे पढ़ सकते हैं। बस थोड़ा ही देर में आओ जल्दी से।